हेलो स्टुरेंट्स आज हम प्रश्ण कोशक के बारे में जानकारी प्राप्त करें पार्ट्टी विशे को सदर, शुरोचक और स्पस्ट बनाने के लिए प्रश्णों का प्रयूग किया जाता है प्रश्णी पनाने या पूचनी की परंपरा हमारी देश में बहुत पुरानी में कहा जाता है कि स्पराप ने इसको शुरू किया था इस लिए इसे सुकराईशी विधीर भी कहा जाता है वटमार के देखें तो इसका महल को और अधीड बढद देखे है प्रश्ण पूछने से चात्रों का मुझूबर बढ़ता है तो कोई गड़ बाद में इसलिए ऐसा करा जाता है कि यदि कोई शिक्षप व्याक्षान दो अच्छा देता है पर यदि वो प्रश्ण नहीं पूछ सकता या प्रश्ण पूछने में कमजोर है तो उसे एक अच्छा शिक्षप नहीं कहा जा सकता है प्रश्ण पूछना एक कला है और प्रश्ण को पूछने वाला एक कलाकार देता है इसलिए हमारे शिक्षप कारे में जब भी वध्यापन कारे करें तो ऐसा कोई कदम नहीं होता जह प्रश्ण की आउशक्ता नहीं होती। प्रश्ण पोचने से न किवल शिक्षक सजग रहते हैं, बल्कि कक्षा में छात्र भी सजग रहते हैं, उनका आलस दूर हो जाता है, शिक्षन कार्थेपति रूची जाब रहते हैं। तो आज मुं देखेंगे कि प्रश्णों के उद्धेश ही क्या होती है , यानि प्रश्ण क्यों पूचे जाते ह। इसके अंदर कर छात्रों को नया ग्यान जब दिया जाता है, उनका पूल ज्यान कार्ने के लिए प्रश्ण पूचे जाते हैं। बालकों कादना पाठ की ओर लगाने के लिए बालकों और छात्र दोनों को प्रेवित करने के लिए प्रश्णों पूछे जाते हैं उन्हों पाठ के बौरान कौन सा ज्यान अर्जित दिया इसके मुल्यांकर के लिए प्रश्णों पूछे जाते हैं शिक्ष्यक स्वयाम का मुल्यांकन प्रश्णों के मांत्रम से करता है अर्थाग पाड के दौरान जब छात्रों से पढ़ाये गई विश्यक के अंतर कुछ पूछता है छात्रों के दौरा इंग उत्तर प्राक्टरते ने तो वह स्वयाम मुल्यांकन होता है अर्थाग उसे अच्छेगाय प्रष्णों से छात्रों का बुल्याम कंभी हो जाता है कि उनका कितना अग्लाम शिक्षंकारितिय और केंवरित है या नहीं तो इस प्रकार यहन के उद्देश ने है बहुत धिक सामाजिक विकास के ये तार्तिक शक्ति, चिंतन शक्ति को बढाने के लिए प्रश्णों पूछने का उद्देश अब हम देखेंगे प्रश्णों के प्रकार कौन कौन से नहीं तो इसमें पहला है स्मृतिव प्रेश्ण, स्मृतिव प्रेश्ण का अड़्वा कि छात्र अपने पूर्व ज्यान के आधार पर प्रेश्ण का उप्तर देता है और विशेशकर जब हम कोई पाठ की शुरुवात करते हैं, प्रकरण बदलते हैं, ऐसी स्थिती में हम चात्रों से स्मृतिव प्रेश्ण पूर्ष सकते हैं जैसे महात्मा गांदी का जनु कब द्वा था, स्वामे विवेकानन्द के बच्पन का नाम क्या था तो यह विश्मती आधारिक प्रिश्ण होंगे, जिनका चात्र जवाब देंगे, इस उन्हें ने सरी उत्तर दिया, तो आप उनको पुनरवर्न प्रिश्ण करें दूसरा ही 180 प्रस्तावना प्रिष्णौ जैसा कि आप जानते हैं कि प्रस्तावना प्रिष्णौ जो होते हैं वहाँ छात्र के पूर्व ज्ञान के आधार के साथ साथ मूल पार्ट से जोडने वाले प्रिश्टि पहते हैं जैसे आप सन्योजब्ता पार्ट पढ़ा रहे हैं तो उसके पहले आप छात्र से परमाणूं अनूं एवा आयान से सम्मदित यदि आपने प्रश्णिक किये तो यह प्रस्ताना प्रश्णिक होगे क्योंकि इसमें छात्र के प्रिवेस नौलेज का भी ज्यान भी हो जाएगा साथी इन प्रश्णों के द्वारा हम छात्र को नए पार्ट ने मूल पार्ट से भी चोड़ सकेंगे विचार अत्मत प्रेश्ण, ऐसे प्रेश्ण से चाहिए, विचार अत्मत प्रेश्ण को तयार हो, ऐसे प्रेश्ण को विचार अत्मत प्रेश्ण कहेंगे, जैसे हरे टमाटर लाग क्यों हो जाते हैं, जब हम वायला की पढ़ाते हैं, तो हरे टमाटर लाग क्यों हो जाते है या कच्छे फल पक जाने पर रंग क्यों बज़र लेते हैं तो वो विचार करेंगे कि इसमें किस लवक का कार्यों हो विकासात्मत प्रेश्ण है अगया इसका अचुनगा कि पाट के विकास होई याने शिक्षण के दौरान जब हम पाट का विकास करना चाहते हैं और उसमें छाक्रों का सायों लेते हैं तो ऐसे समय में हम विकासात्मत प्रेश्ण करते हैं जैसे हम नक्षा दिखाते हुए कि पूछें कि इसमें कलकलता की स्थिपी बताई है और बताईए यहां पर किन-किन चीज़ों का उत्वादा होता है और आगे नों यहां भी प्रेश्णों पूछ सकते हैं कि यहां पर पड़स उत्यों क्यों अधिक है तो चुकि वह उसी टोपिक को पढ़गा है तो इन प्रेश्णों के बारा पाड़ का वुकास होगा और जो चात्रों की सहयोग से होगा अताब यहां अधिक सफल माना जाएगा बोध प्रेश्णों बोध प्रेश्णों का अड़ पता है कि पाड़ पढ़ाते समय हमने जितना पोर्षन पढ़ाया उसके बाद तुरंट यहां से संबंदिक प्रेश्णों पूचा तो इसका अड़ होगा बोध प्रेश्णों याने उसने कितना सीखा उसके तुरंट बाद यहां से हम खाद शंकला पाड़ पढ़ा रहे हैं तो यभी हमने पूचा कि खाद शंकला में कितने स्टैप्स होते हैं तो यहां हो जाएगा पोध प्रेश्णों क्योंकि अभी हमने इसको पढ़ाया है और आँ इसका पूच प्रेश्णों पूचते हैं यहां होगा पोध प्रेश्णों पु्न्रावत्य प्रुष्ण पाठ कढ़ाने के दोरान जब हमारी पूरा पाठ समाप्त हो जाता है, तो हम दोहराव हो जाएगा, साथ ही छाक्रों से जो प्रिश्ण करेंगे तो हमें भी यह समाज आजाएगा कि हम पाठ पढ़ाने में कितने सफल हुए तो पुनरारुति प्रिश्ण के अंग्त में पूछे जाती है जिससे हमें या हो जाता है कि हमारे पाठ पढ़ाना सफल हुआ या नहीं हुआ वो छाकूर को भी अपने मुल्यांतन का उसर बिर जाता है। अगले के तुलनात्मत प्रेश्मन यहां भी पाट के दौरान पूछे जाते हैं जैसे हम सहाजीवी और म्रतोप जीवी की तुलना करने को करें कि सहाज तुलना करें सहाजीवी और म्रतोप जीवी में या सहसयोजी योगी और विद्धुत सयोजी योगित में क्या अंतर है यहां पाठ के दौरान हम पूछ सकते हैं तो इस प्रकार दो चीजों से संबंधिक अंतर करना छाक्र सिखेगा साथ ही हमें भी आगया को जाएगा कि चाक्र इन दोनों चीजों को प्रथक-प्रथक समझ चुपाई वणनाथमक प्रष्ण वणनाथमक प्रष्ण दिर्गप्रष्ण होते हैं इसके लिए हम चाक्रों को पूरा पढ़ा तुके हैं उससे संबने प्वश्चन रह सकते हैं जैसे भारतिय समिधान की विशेशिताएं बताएंगे हैं चुकि यहाँ प्रश्ण बढ़ा है इसलिए कप्षा में किसी एक चाक्र से नहीं पूचा जा सकता क्योंकि वहाँ अधिक लंबे समय तक उसे आंसर देना पड़ेगा तो बहतर होगा कि इस वणनाना का प्रश्ण को तुकोरों में बाढ़तिया जाए और एक मिशेश्टा जैसे भारतिय समिधान की मिशेश्टा पूची गई है तो एक मिशेश्टा पूचे इस प्रकार पूरी कख्ष्या के चाक्रों को आंसर देने का माका मिलेगा किसी पर ज्यादा बोज भी नहीं आएगा आलोचना न प्रश्णा कुछ प्रश्णा ऐसे होते हैं जिसमें आलोचना की जाती है जैसे भार्ती सविधान की दस्तावना का आलोचना की आलोचना पक संभुषा कीजिए तो इसमें छात्र सोचेगा इसमें इसी कौन सी कम्यान है और वहाँ आपको बताएगा अर्था वह चिंतन करेगा, विचार करेगा और इस प्रकार उस आंसर का विकास भी होगा इसकी बाद में लखु प्रश्णा, दीलग और वस्तुनिश्ट प्रश्णा तो लखु प्रश्णा का आपकोता है जैसे उसमें किसी की परिभार्षा पुछले या कोई दो उधाराण, विचले, दो विशेश्टाइए प्रश्णा जैसे सन्योजता किसे काते है, या विदुथ सन्योजी योगिकों के दो विशेश्टाइए बताएगा इस प्रकार में होगया लगू प्रश्णा दीदग प्रिश्ण याने निवनात्म प्रिश्ण होते हैं इसमें पूछा जाए जैसे सहसयोजी योगिकों की विशेशिताएं बताते हुए कि दो उधारन प्रिशिए वस्तुनिष्ट प्रिश्ण जो रहते हैं वह अत्यन्द सुक्ष्म होते हैं और उनके कई प्रकाव होते हैं जैसे सक्त्य असक्त्य बताईए, सही में कल्प चुनिये, खाल स्थान अलिये, इन तीन में से किसी एक ट्वाट्ति के लगाईए, अनेक का एक अर्थ बताईए या इस प्रकार इंस्तुनिस्त प्रिश्ण कहे लाते हैं तो इस प्रकार में ये प्रश्ण की जांकारी शिक्षतों होना चाहिए और अपने पाट के दोराँ इन प्रश्ण का उप्यों, यदि वहा करें तो बाब प्रश्ण स impression कार्में में कलाकाल सिद्धू होसकेगा अब ये प्रेश्ण के प्रकार में यदि प्रेश्ण पूछने का तरीका यदि हमारा सरी में हुआ तो हम छाक्रों के बीच आरोचना के पात होंगे तो हम देखे की प्रेश्ण पूछने का अमुचित तरीका या मुचित प्रेश्ण कौन से होंगे तो उसमें पहला है हां या नहीं से संबंदिक प्रेशन हमें नहीं पूछना चाहिए क्योंकि इसमें एक उत्तर सही ही होगा यदि हमने किसी छात्र से प्रेशन हमें पूछा और उसमें उत्तर हां में दिया किसमत से उसका उपका सही लग गिया तो ऐसी कंडिशन है जब अचाहिए बैठेगा तो अपने साथी से करेगा कि मुझे उत्तर नहीं मिलागा मैंने मल से इना कर दिया और वो सरी निकल गया तो इस प्रकार हम उसका सधीर रूप में अवरोकन नहीं कर पाएंगे तो आप हाँ यह नचीत उत्तर को अवाइप करें पर यदि आपने साथ कर ही बैठे हैं तो आप उसी से उस प्रश्न के उत्तर का कारण वहचिए प्रती ब्रिच्ट का अअच्ट है जैसे आप पढ़ा रहे हैं और आपने पढ़ाने को द्वरान पता दिया कि दिल्ली भारत की राड़ाद्मी है फी थोड़ी देवादा पूस्ते हैं दिल्ली भारत की तो छात्र ने गोला राज रहनी है या आपने गोला कि दिल्ली भारत की क्या है तो उन्होंने आप पांत्र दिया दिल्ली राज रहनी है तो ऐसे प्रश्ण को कहा जाता है प्रतिवनी प्रश्ण है और यह प्रश्ण द तो इसका अच्छा प्रवा चात्र पर नहीं पड़ेगा इसके लावा है रितिस्थान की पूर्थी करना रितिस्थान की पूर्थी वाले प्रश्ण है जैसे आपने वाक्त का मद्यपदेश की राइधानी तो चात्र ने उतर दिया गोपा आपको प्रश्ण करना चाहिए मद्यपदेश की राइधानी का नाम बतानी ना कि ऐसा कहना कि मद्यपदेश की राइधानी तो चात्र उतर देंगे मोपा दोगी दुखतानी प्रेश्ना यहन इत्यत है. इसके बाल है स्वी कारोपती प्रेश्ना? स्वीकारोगती प्रेश्ण का अर्ष है जैसे आपके पंच वर्षी योधिना कितने वर्षी के लिए पूती है? तो निश्यत रुप से चात्र कर देगा पांच वरश के लिए या बीस सुत्री कारवा में कितने सुत्रों कते हैं तो आंसर में लेगा बीस अर्था इसमें चात्रों ने नहीं कोई चिंतन किया नहीं कोई पुद्री लगाई वतुरंत उत्तर दिया क्योंकि आपने प्रश्ण में ही उत्तर का आवाज करा दिया तो यहाँ भी एंप्रेसिंद नहीं रहते अलंकारी प्रश्ण कुछे शिक्षक विश्विश्षकर भाषा पढ़ने वाले अपने प्रश्णों को बहुत अलंकारी की दूप में चाक्रों के सामने प्रस्तुत तरते हैं जैसे मानाथा का अगुर मनुष्य में तो बोना ही चाहिए आप बताएए क्या मनुष्य में मा मानाथा का अगुर अनिवार है तो ऐसे प्रश्ण न तुब बहुत अधिक लंबे ने वल्किसम कई शब्द व्याड़ होने के कारण चाक्रों पर अच्छा प्रभाव नहीं डालते हैं अता शिक्षक आरामकारी प्रश्ण कूछने से बचेगे उत्तर का आभवास कराने वाले प्रश्ण रथा ऐसे प्रश्ण जिनसे चाक्रों को उत्तर का आभवास हो जाता है जैसा कि अभी मैंने आपको बताया था कि एक बंच वर्शी योजना कितने वर्शिक होती है मेंड़ा को पानी और जमी दोनों में रख सकता है क्या तो तो यहाँ प्रश्ण अच्छे नी माले जाते अनुचित प्रश्ण की कैटेगरी में हालते है इसलिए आप इस प्रिश्ण के प्रष्ण करने से पचबीवार यहाँ होगार प्रश्ण के प्रखा और यह वगropriIGHT अनुचित प्रश्ण जिनसे हमें पच्चना चाले होगे इस इसके अलागा कुछ ऐसे प्रेश्म भी होते हैं जो सही संदर्वर में नहीं मारे जाते अर्था ऐसे प्रेश्म जैसे आपने कहा कि मेले कब भराते हैं मेले कब भराते हैं अब आपकी गख्षा में जो छात्रन ने उन्होंने पहले बार तो आपको सब्सक्ता है महिला नहीं देखा हो या फिर आपने बिले कार्ट बता दिया हो कुछ छात्र ऐसे क्षेतों से इने जो उनके क्षेतों में अलग-अलग प्रकार के दिले अलग-अलग समय पर भराते हैं तो आप ऐसे प्रश्न पूछने से बचें जिनके कई उत्तर हो अर्था प्रश्न ऐसा हो जिनके जिसका एक अगी उत्तर हो इस प्रकार आप समझ दोए होगे कि प्रश्न कैसे किये जाए, प्रश्न के उत्तर दिखालने के लिए आपको बहुत रहास करना पड़ेगा, आप घर से ग्लांद दना के आईए और प्रश्न के चुँए, इसके अलागा अच्छी प्रश्न के कुछ मिशेश्ट प्याहतीने, जैसे प्रश्न का एक ही उत्तर हो, प्रश्न नहीं बहुत अदिक लंबा हो, नहीं बहुत अदिक चोटा हो, प्रश्न का कोई एक विश्चित अर्थ हो, और इसके रावा, अगर आप प्रश्न कुछते ने, तो उनकी एक यही प्रकार की भाष्ट्या ना हो जयसे आप प्रदूप्षन पाठ्ण बढ़ा रहे हैं प्रश्म जोेंगे, आर्था चाक्षय के अनुकूल प्रश्म परेंगे, फिर इसन से बार हमारी काक्षय में कुछ हर प्रकार के चात्रों में कुछ बहुत अधिक धुद्यमान, कुछ मद्यम ट्रेनी के और कुछ बहुत अधिक वीख होंगे तो जब आप प्रश्न करें तो चात्रों को में चात्रों से इस प्रकार के प्रश्न पूछें कि हो सके तो वे आंसर देशें जैसे बहुत अधिक दिमान चात्रे, उसे साधराण प्रश्न पूछने से बचें, जो साधराण बाधते हैं उससे बहुत अधिक प्रश्न पूछ कर उसे कख्षा में लज़्चित ना परें. यदि कप्षा में कोई एक चात्र है जिससे आपको उमीद है कि वहाँ प्रश्न का उतर देगा तो उसको एक मुखा आवश्य दे प्रश्न पूछने का यदि वहाँ उतर नहीं दे पाता है पैसे स्थिति में एक ऐसा चात्र जिससे आपको उमीद है कि वहाँ प्रश्न का उत उत्तर दे सकेगा तो उसे खड़ा कीजिए, प्रश्न पूछिए और इसके द्वारा जो उत्तर दिया गया है, यदि वह सहील है, तो वह चात जिसने अभी प्रश्न को उत्तर नहीं दिया था, उसे दोहरवाई दिया, निश्ची तूप से आप ऐसा प्रयास करेंगे, तो जो जो चात कख्शा में उत्तर देनी से बचता है, वह उत्साई होगा, और अगले कख्शा में हो सकता है, कि वह सही उत्तर दे सकेगा. है जब भी प्रेशन पूझे है तो इन इस्तितियों से परचे, पहली इस्तिति कि क्रम छातों से प्रेशन ना पूझे अटा पहला प्रेशन पहले चातर थे एक दूसर पहले चातर से यदि आपना ऐसा किया तो कप्षा में पीछे बैटे साथ निश्शिंत हो जाएंगे कि हमारा हमारी बारी पर आने ही वाली नहीं क्योंकि जब तक हमारी बारी आएगी पीरेट छुट जाएगा अता सही तरीका ऐसा है कि आप पहले प्रश्न पुछिए पूरी कख्षा को संभूर्दित करते हैं कुछ पल रुखिए ताकि चात्र सोच तके और फिर किसी एक चात्र से पूछिए अगला जो प्रश्न है वहाँ कख्षा में वितरिक करने हुए अगले किसे ऐसे चात्र से पूछिए जो उवीद नहीं कर रहा था कि मुझे से पूछ जाया है इस प्रकार पूरी कख्षा को प्रश्न को संभूदिन करिए कुछ पर रुखिए वह जहां ताको एक ऐसा चात्र जो सतर्द नहीं है उससे कोश्चन करिए इसके कार्ट अन्य चात्र भी कख्षा में सतर्द बोकर बढ़ते हैं डिस्टिब्यूशन करने का तरीका आपका अच्छा होना चाहिए प्रश्न पूछते समय आपने लाड़े श्टुडेंट या एक ऐसा चात्र जो हमेशा उत्रा देता है समय बचाने की रश्टी से हमेशा खुर्श से ही उत्तर ना पूछें अन्य ता वह चात्रों की नड़ा में किर्चिरी तो बनेगा ही और बाकिक अक्षा में नीरस्ता भी खेलाएगा अता आप अन्य चात्रों को भी कूंका दें और यदि वह उन्होंने उमीदी के अमसार बहुत अच्छा उत्तर दिया यानि आपने उमीद नहीं किती कि अच्छा उत्तर देगा यदि उसने बहुत अच्छा उत्तर दिया है तो आप उसी के अमसार उसको प्रभला दें रिन्वोर्स करें ताकि वह आपने कख्षा में हमेशा उत्तर देंगों उत्साहे करें इस तो स्वयाम की मुल्यांत्र में पास होने क्या पृसर पराफ्त होगा, चैतर आपसे प्रहाविक होंगे और अगले दिन आपके प्रश्णों की रह देखिएगे कि आप कभ प्रश्न करें आप समझ गे होंगे कि किस प्रतार प्रश्ण करें और आप तयार करें प्रश्ण कुछने की कि शंख्ला बनाईए अगले बार आप जब भी कक्षा में जाएं इस प्रतार के प्रश्ण को तयार करकें और कक्षा में प्रश्ण कुछें स्वयां कावी मुल्यांतन करें और छा प्रोपावी मुल्यांत्यां करें। निश्चिति आपको तफरता में लेत। धन्यवाद।